हेलो बच्चों, हमारा आज का अनुच्छेद है एक यादगार बर्फीला दिन। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपना अनुच्छेद एक यादगार बर्फीला दिन। हर साल हम सर्दियों के दौरान किसी न किसी पहाड़ी स्थल पर जाते हैं। इस साल भी हम छुट्टी मनाने मसूरी गए। मैंने खुद अपने माता पिता को बर्फबारी देखने के लिए यहाँ लाने के लिए जोर दिया था। हम वहाँ दिन ढले पहुँच गए। उत्तेजना के कारण मैं सारी रात सो नहीं पाया। मैं सुबह जल्दी उठ गया। सुबह बहुत ठंड थी और मैं बर्फबारी देखने के लिए उत्साहित था। मैं अपने आरामदायक बिस्तर से बाहर आया। बाहर सब धूमिल था और कपकपाती ठंड थी। बर्फबारी देखने के उत्साह में मैं भीषण ठंड को भी भूल गया। मैंने अपने जीवन में पहली बार सफ़ेद परिदृश्य देखा था। इतनी बड़ी सफ़ेद विशाल चादर जैसे कोई सपना था। छतों पर, पेड़ों पर, चोटियों पर, गलियों में चारों तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ थी। सब कुछ बर्फ़ से ढका था। मैंने बर्फ़ उठाई और उसके गोले बना बनाकर इधर उधर फेंकना शुरू कर दिया और मैंने इसी बर्फ़ से एक हिम मानव बनाया और उसके सिर पर अपनी टोपी और उसके गले में मफलर डाल दिया। मैंने उसके चेहरे पर आंखों के स्थान पर अपने कंचे डाल दिए। मेरा हिम मानव बड़ा ही लाजवाब बना था। अपनी इस खूबसूरत रचना के साथ मैंने कई सेल्फियां ली। दोपहर दो बजे के बाद आसमान में कोहरा छाने लगा। दिन गर्म होने लगा और इतनी ठंड के बाद लोगों ने सूर्य का स्वागत किया, लेकिन मैं दुखी हो गया क्योंकि मेरा ही मानव रूप बदलने लगा था, क्योंकि वह पिघलने लगा था और साथ ही सुंदर परिदृश्य पूरी तरह से बदल गया। केवल दूरस्थ पहाड़ियों पर ही बर्फ़ दिखाई दे रही थी। शाम को लौटने का समय हो गया था। मैं भारी मन से वापस लौट आया, लेकिन सही मायने में यह मेरे जीवन के बर्फ़ के दिन का सबसे प्यारा अनुभव था, जो मेरे लिए सदा अविस्मरणीय रहेगा। उम्मीद है यह अनुच्छेद आपको पसंद आया होगा और अगर ये आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इसके अलावा अगर आप इंग्लिश में पैराग्राफ्स, स्टोरीज, पोएम्स चाहते हैं तो उसके लिए मेरे दूसरे चैनल पर जाएं जिसका नाम है let's learn English and paragraphs. इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you.